नमस्कार दोस्तों, Namaste KYP YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज के वीडियो में हम आप लोग को बताने जा रहे हैं कि LF ke OnCet Exam में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि बहुत सारे एलएफ व्यूअर्स का सवाल था कि आप बताइए कि ऑनसेट के एग्जाम में किस तरह का प्रश्न पूछे जाते हैं कि हम लोग पास कर जाएं। तो इस वीडियो में हम आप लोग को यही बताने वाले हैं कि इस किस प्रकार के प्रश्न आते हैं और वो प्रश्न को हम शो करेंगे, दिखाएंगे आप लोग को और बताएंगे कि इसी तरह का प्रश्न होता है और यही प्रश्न होता है और कैसे आप उसको बनाएंगे और सॉल्व करेंगे। तो जैसे कि आप जानते हैं कि एलएफ का जो एग्जाम होता है ऑनसेट का, उसमें सबसे पहला पेपर होता है ऑनसेट प्रोसेस पेपर, दूसरा होता है ऑनसेट प्रोफिशिएंसी इंग्लिश पेपर और तीसरा होता है ऑनसेट प्रोफिशिएंसी आईटी पेपर। इसमें सबसे नीचे वाला जो है ऑनसेट प्रोफिशिएंसी आईटी पेपर, ये जो एग्जाम में पूछा जाता है तो इसमें किस तरह का प्रश्न रहते हैं। तो ये जो आप स्टूडेंट जो आते हैं पढ़ने के लिए लर्नर्स, और उसका जो एग्ज़ाम होता है उसमें जो पूछे जाते हैं सवाल, सेम वही सवाल इस पेपर में भी रहता है। यानी आईटी पेपर जो है, यानी आप एक लर्नर को मान लीजिए अगर एग्ज़ाम पास करा देते हैं तो समझ लीजिए कि आप भी एलएफ का जो एग्ज़ाम देंगे उसमें जो आईटी पेपर आएगा उसमें आप आराम से पास कर देंगे, क्योंकि जो ये आईटी पेपर है वो वहीं से प्रश्न लिए जाते हैं। जो लर्नर अपना एग्ज़ाम दे करके पास करते हैं वहीं से प्रश्न सारा यहाँ पे रहते हैं इस आईटी पेपर में। दूसरा रहता है one set proficiency English paper. तो ये जो पेपर रहता है वो आप जैसे एग्ज़ाम देते हैं, लर्नर्स का जो एग्ज़ाम आप लोग दिलवाते हैं और उसमें जो CSS का एग्ज़ाम दिलवाते हैं, तो CSS में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसी से संबंधित इसमें भी प्रश्न पूछे जाते हैं। यानी आप CSS का एग्ज़ाम दिलवा देंगे तो समझ लीजिए कि आप ये जो इंग्लिश पेपर है वो पास कर जाएंगे। और अंत में यानी सबसे पहला जो रहा ऑनसेट प्रोसेस पेपर, इसके बारे में आज हम बताने वाले हैं कि इसमें किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे पहला प्रश्न आ गया है और इसी तरीके से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे यहाँ लिखा है academic approach of the course focus on, यानी ये जो कोर्स है शिक्षिक शिक्षार्थी जो कोर्स करते हैं इसमें किस पर फोकस किया गया है, जैसे वर्क सेंट्रिक एजुकेशन पर या प्रोसेस सेंट्रिक सेंट्रिक पे या लाइफ सेंट्रिक पे या गोल सेंट्रिक पे। इस तरीके से अगला क्वेश्चन भी आपके सामने इस तरीके से है, जो course syllabus is available in learner Gogin. तो इस तरीके से प्रश्न आपके सामने पूछे जाते हैं। इसमें हम सारे प्रश्नों का जवाब देने वाले नहीं हैं, आपको केवल प्रश्न दिखाने वाले हैं और उसमें किस प्रकार का ऑप्शन आता है उसको दिखाने वाले हैं। आप इस प्रश्न को एक बार देख लीजिए और इसका सही आंसर क्या होगा आप खुद चूज कीजिए, क्योंकि हम इस वीडियो में आपको इस प्रश्न का जवाब देने वाले नहीं हैं, क्योंकि आप एक एलएफ हैं तो आप खुद से बनाइए, क्योंकि जब बच्चों को आप पढ़ाते हैं तो आपको मालूम होना चाहिए जी इसमें क्या क्या पढ़ाना है, क्या पढ़ना होता है और क्या चीज़ हो, सही होता है। जैसे या final exam is fully online exam होता है या नहीं, तो आप खुद से चूज कीजिए जी इन प्रश्नों का जो सही जवाब है वो क्या होगा।
तो इस वीडियो में केवल हम आपको प्रश्न दिखा रहे हैं और उसका आंसर दिखा रहे हैं। आंसर में हम आ, कौन सा सही है इसके बारे में हम नहीं बताएंगे, आपको खुद चूज करना है कि इसका आंसर ट्रू है या फॉल्स, इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा कौन सा नहीं होगा। इस वीडियो को अगर आप देख लेते हैं और सारे प्रश्न और उसका ऑप्शन देख लेते हैं तो आप खुद से बना सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि बहुत सिंपल सा सवाल है और सारा इसका आंसर भी सिंपल सिंपल सा है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है। तो वैसे में आप देख लीजिए एक बार, आ, फिर अगर आपका अगर इच्छा रहेगा कि नहीं इसका आंसर भी चाहिए तो हम अगले वीडियो लेकर आएंगे, उसमें आपको इसका स्पष्ट रूप से आंसर बताते आएंगे। फिलहाल इस वीडियो में हम आपको आंसर देने वाले नहीं हैं, तो बस एक बार आप इस वीडियो को पूरा देख जाइए।
इस वीडियो को आप पूरा देखिए, क्वेश्चन को पढ़िए और उसका जो ऑप्शन दिया हुआ है वो क्या ऑप्शन दिया हुआ है उसको देखिए। अगर इसमें समझ में नहीं आता है तो आप अपने सहयोगी से पता कीजिए कि इसका सही आंसर क्या होगा। और क्योंकि आपके पास अब तो प्रश्न आ, हो गए हैं और उसका ऑप्शन जो है वो भी हो गया है, तो आप तो खुद चर्चा कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने सहपाठियों के साथ। तो इस तरीके से चर्चा करके आप खुद से इसका आंसर खोजिए, ढूंढिए।
अंततः मैं आपको बता दूं कि जो LF का OnCet Exam होता है उसमें जो तीन सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होता है उन तीनों सब्जेक्ट में 50-50 क्वेश्चन होते हैं, जिसमें से जो पहला होता है 50 क्वेश्चन उसमें से 25 नंबर लाना अनिवार्य होता है और दो जो सब्जेक्ट है उसमें भी 50-50 क्वेश्चन रहते हैं, लेकिन उसमें साढ़े बारह नंबर साढ़े बारह नंबर लाना अनिवार्य होता है। तो इस तरीके से इस वीडियो में मैंने मात्र 35 क्वेश्चन दिए हैं और 35 क्वेश्चन आप देख सकते हैं और देख करके अगर बढ़िया से बना लेते हैं तो आपका रिजल्ट बेहतरीन रहेगा।
सो गाइस, आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।